Hello everyone, welcome to studytube. Work power energy और स्पीड एंड वेलोसिटी, इसके बाद हम लोग अब अगला स्टार्ट कर रहे हैं ऊष्मा और तापमान। इस चैप्टर में हम लोग देखेंगे टोटल 225 एमसीक्यू और टोटल 4 पार्ट में देखेंगे। अब मैं आपको बताता हूँ, Part 1 में हम लोग Part 1 और Part 2 ये दोनों पार्ट मिलाकर हम लोग देखेंगे 175 एमसीक्यू और ये सारे 175 क्वेश्चन होंगे लुसेंट ऑब्जेक्टिव से। लुसेंट ऑब्जेक्टिव से काफ़ी अच्छी किताब है ये और बहुत सारे एमसीक्यू हैं। अगर आप इसे देखते हैं तो समझिए जितने भी बेसिक बेसिक से क्वेश्चंस बन सकते हैं और काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस भी है इसमें और एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चंस भी है इसमें, जो रेलवे के एग्जाम में पूछे गए हैं और भी एसएससी वगैरह के एग्जाम में जो पूछे गए हैं। तो अगर आप ये 175 क्वेश्चन कर लेते हैं तो समझिए आपका बेसिक, बेसिक काफ़ी अच्छा हो गया, यानी थ्योरी वाला पार्ट आपका अच्छा हो चुका है। और मैं ऑलरेडी जब वैकेंसी आई थी रेलवे की उसी टाइम मैं ये हीट का वीडियो अपलोड किया था 6 पार्ट में, तो अब उसी वीडियो को मैं 2 पार्ट में बना रहा हूँ। उसी वीडियो को मैं मर्ज कर रहा हूँ 6 पार्ट को, 3 पार्ट को Part 1 में मर्ज करूंगा और 3 पार्ट को Part 2 में मर्ज करूंगा और टोटल हो जाएगा 175 एमसीक्यू। तो वीडियो का लेंथ काफी ज्यादा जाएगा, तो आप क्या करते हो, स्पीड को बढ़ा सकते हो। एक फंक्शन है स्पीड बढ़ाने का, आप वीडियो की स्पीड बढ़ा सकते हो। वीडियो की स्पीड बढ़ाकर देखना आप, अगर आप ऑलरेडी पढ़े हुए हो इस किताब से और ऑलरेडी आपने इस चैप्टर को भी पढ़ा हुआ है तो आप इसे स्किप कर सकते हो। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो मैं आपको बोलूंगा कि आप इसे जरूर पढ़ना। और ये मैं मानकर चलूंगा कि Part 1 Part 2 यानी कि ये 175 एमसीक्यू का वीडियो आपने देखा हुआ है। उसके बाद मैं Part 3 अपलोड करूंगा जिसमें मैं 50 एमसीक्यू करवाऊंगा। इसी में मैं थ्योरी वाला, न्यूमेरिकल क्वेश्चन करवाऊंगा और साथ में जो भी मुझे लगा कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं करवाऊंगा। तो Part 1 Part 2 आप जरूर देखो और आपको ये देखना पड़ेगा ही, क्योंकि तभी मजा आएगा, नहीं तो बहुत सारे क्वेश्चन आपके छूट जाएंगे जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब कुछ लोग सोचेंगे कि इसमें तो सिर्फ थियोरेटिकल क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल है नहीं, तो न्यूमेरिकल मैं आपको करवाऊंगा ना Part 3 और Part 4 में। अब ऐसा नहीं है कि CBT 2 के एग्जाम में जो आप देंगे उसमें सिर्फ न्यूमेरिकल आएगा, थ्योरी, थ्योरी भी आएगा और न्यूमेरिकल भी आएगा, यानी दोनों टाइप के एमसीक्यू आएंगे, थियोरेटिकल प्लस न्यूमेरिकल। तो ये वीडियो मैं काफ़ी पहले अपलोड किया हुआ था, तो इसमें क्या है कि साउंड के साथ थोड़ा आप एडजस्ट कर लेना। जो साउंड है वो पुअर क्वालिटी है, जो साउंड का क्वालिटी अभी आपको सुनने को मिल रहा है वो आपको नहीं मिलेगा, तो वो ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं करेगा। आप बस एमसीक्यू देखो आप। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
पहला क्वेश्चन है, वस्तु को गर्म करने पर उसके अणु, जो आप वस्तु होता है चाहे सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैस हो, तो वो सब क्या है कि छोटे छोटे पार्टिकल्स से मिलकर बने होते हैं। तो जब हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो उसके अणुओं पर क्या प्रभाव पड़ेगा, चाल बढ़ जाएगी कि ऊर्जा कम हो जाएगी, क्या भार घट जाएगा या फिर भार बढ़ जाएगा। तो जब हम टेम्परेचर को बढ़ाएंगे, वस्तु को गर्म करेंगे तो उसकी चाल बढ़ जाती है। अगर वस्तु सॉलिड है तो उसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो क्या है, अपने पोजीशन पर वाइब्रेट करते हैं काफी तेजी से। जैसे हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे वो और तेजी से वाइब्रेट करेगा। अगर लिक्विड हो या फिर गैस हो तो उसके पार्टिकल्स क्या है, अपनी पोजीशन छोड़ते हैं, टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो इधर उधर भागेंगे। लेकिन सॉलिड में क्या है कि टेम्परेचर बढ़ाएंगे उसे उसकी जो एवरेज काइनेटिक एनर्जी होती है वो इंक्रीज कर जाती है, तो अपने पोजीशन पे ही रहते हैं बट वाइब्रेट करते हैं, अपने पोजीशन पे ऑसिलेट करते हैं। लिक्विड गैस के पार्टिकल इधर भागते हैं तो गर्म करने पर चाल बढ़ जाएगी उसके अणुओं की और ठंडा करने पर चाल घट जाएगी। ठीक है, तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर है वस्तु अणुओं की चाल। ध्यान रहे यहाँ अणुओं की चाल बढ़ जाएगी, ठीक है ना, ऐसा नहीं है कि वस्तु गर्म करने पर वस्तु की चाल बढ़ जाएगी, यहाँ अणु है। उसके बाद देखिए किसी वस्तु का ताप सूचक है, किसी भी वस्तु का टेम्परेचर क्या इंडिकेट करता है, एक्चुअल में क्या इंडिकेट करता है। जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं, जिसकी हमने कहा ना अभी कि सॉलिड है, काफी नजदीक पार्टिकल्स होते हैं, अणु होते हैं इसके, तो जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो ये इधर उधर ऑसिलेट करने लगते हैं, सभी ऑसिलेट करने लगते हैं, और टेम्परेचर बढ़ाएंगे और ज्यादा तेजी से ऑसिलेट करने लगेंगे। तो एक्चुअल में हो क्या रहा है, इसका vibrational average vibrational kinetic energy बढ़ने लगता है, ठीक है। तो यही है कि औसत गतिज ऊर्जा इसका बढ़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ भी ध्यान रखिए कि अणुओं की औसत गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है, वस्तु का नहीं है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा डी है। अगला प्रश्न है, वस्तु का ताप सूचित करता है कि संपर्क करने पर, ठीक है। मान लीजिए कि दो वस्तु है, एक का टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस है, एक का टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। तो टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस वाला ज्यादा है, तो जो उष्मा होगा, हीट होगा, वो हमेशा हाई टू लो जाता है, ठीक है। यानी कि इस वस्तु से अगर हम इसको आपस में टच करें, ठीक है, अगर हम इसको आपस में कनेक्ट कर दें तो ये इधर की ओर जाएगा, हाई से लो की तरफ जाएगा, और तब तक जाएगा जब तक इस दोनों का टेम्परेचर सेम ना हो जाए, ठीक है। तो यहाँ देखिए बी में अपेक्षाकृत कम ताप की वस्तु में उस वस्तु से प्रवाहित होगी, उस वस्तु से अपेक्षाकृत अधिक ताप पर की वस्तु में प्रवाहित होगी, नहीं, अपेक्षाकृत कम ताप की वस्तु में उस वस्तु से प्रवाहित होगी, ठीक है। थोड़ा ऑप्शन ध्यान में ध्यान से पढ़िएगा, बस यही ऑप्शन यही कह रहा है कि हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर, जिसका टेम्परेचर लो होगा उसकी तरफ प्रवाहित होगी, ठीक है। तो जब भी ये टेम्परेचर डिफरेंस, ये ध्यान रखना है कि हमेशा हाई टू लो ट्रांसफर होता है हीट। अगला देखिए चार नंबर, किसी वस्तु के ताप में वृद्धि का अर्थ है कि वस्तु की, ठीक है। अब यहाँ देखिए, यहाँ गतिज ऊर्जा आप डायरेक्ट टिक नहीं करना, अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था ना कि गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है टेम्परेचर बढ़ाने पे, तो वहां हम आपको ध्यान दिया था, ध्यान दिलाया था आपको कि अणुओं की, ठीक है ना। यहाँ क्या पूछा है कि वस्तु की, तो वस्तु की तो ऐसा तो है नहीं कि अगर हम ये वस्तु है इसका हम टेम्परेचर बढ़ाएं तो ये वस्तु मूव करने लग जाए, ऐसा होता है कि ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो वस्तु की उष्मा बढ़ जाएगी, वस्तु गर्म हो जाएगा, बट काइनेटिक एनर्जी मॉलिक्यूल्स का इंक्रीज होता है, ठीक है, एवरेज काइनेटिक एनर्जी। तो वस्तु की उष्मीय ऊर्जा बढ़ गई, उष्मीय ऊर्जा बढ़ गई, ठीक है, क्योंकि यहाँ वस्तु की है इसलिए आपको गतिज ऊर्जा टिक नहीं करना है। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर डी है। अगला है, जब किसी वस्तु को ठंडा किया जाता है तब उसके अणु, अगर गर्म किया जाता है तो अणु क्या होते हैं कि अणुओं की चाल बढ़ जाती है, तो ठंडा करने पर अणुओं की चाल घट जाएगी। इस क्वेश्चन का आंसर है हमारा बी। अगला है, उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है, इसका प्रत्यक्ष प्रमाण सबसे पहले किसने दिया था? एक साइंटिस्ट थे रमफोर्ड, उन्होंने इसका प्रत्यक्ष प्रमाण दिया था कि उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है। देखिए उसके बाद डेवी आए, ठीक है ना, ये देखिए सेकंड क्वेश्चन चलिए देख ही लेते हैं सातवां नंबर कि किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया, ठीक है। तो हम्फ्री ने दिया था, प्रत्यक्ष प्रमाण दिया, पहले बताया कि भाई उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे हम कार्य में बदल सकते हैं। उसके बाद डेवी आया, डेवी ने एक लेवोजियर नाम के साइंटिस्ट थे जिन्होंने कहा था कि बर्फ को पिघलने के लिए जरूरी है कि वो किसी गर्म चीज के कांटेक्ट में आए, ठीक है। तो इसको गलत साबित कर दिया डेवी ने। इन्होंने क्या किया कि जीरो डिग्री टेम्परेचर के वातावरण पे, ठीक ना, जीरो डिग्री, अगर मान लीजिए बर्फ है, अगर बर्फ को हम किसी गर्म चीज से टच करेंगे, अगर टच ना भी किए तो अगर वातावरण गर्म है तो भी ये पिघलने लगेगा। तो डेवी ने क्या किया कि जीरो डिग्री टेम्परेचर पे वातावरण को पूरा ठंडा रख करके उन्होंने दो बर्फ को रगड़ना स्टार्ट किया, ठीक है, क्योंकि अब बर्फ फ्रीजिंग पॉइंट जीरो डिग्री सेल्सियस होता है, वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट जीरो डिग्री सेल्सियस होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस पर वो नहीं पिघलेगा, वातावरण भी जीरो डिग्री सेल्सियस है, बर्फ भी जीरो डिग्री सेल्सियस पर है। अब यानी इसके कांटेक्ट में कोई भी गर्म चीज नहीं है, ना तो वातावरण ना ही कोई वस्तु। तो जब इस दोनों को आपस में रगड़ा गया तो बर्फ पिघलने लगा, ठीक ना। तो यहाँ पता चला कि जो रगड़ने में जो हम काम किए हैं, ठीक ना, अभी फ्रिक्शन के लिए जो हमने काम किया वो हीट में कन्वर्ट हो गया, ये बर्फ, इसीलिए ये बर्फ पिघल गया। हमारा कार्य क्या हुआ, उष्मा में कन्वर्ट हो गया और बर्फ को पिघला दिया। जरूरी नहीं है कि बर्फ तभी पिघलेगा जब हम इसे एक गर्म वस्तु के कॉन्टेक्ट में लाएंगे। इस क्वेश्चन का आंसर है डेवी। अगला प्रश्न है, जब कभी कार्य उष्मा में बदला जाता है या उष्मा कार्य में बदलती है तो किए गए कार्य व उत्पन्न उष्मा का अनुपात एक स्थिर स्थिरांक यानी कांस्टेंट होता है, जिसे उष्मा का मैकेनिकल इक्विवेलेंट यांत्रिक तुल्यांक कहते हैं। तो 1943 में जूल नामक साइंटिस्ट ने एक एक्सपेरिमेंटल वैल्यू दिया। एक्सपेरिमेंटली उन्होंने प्रूव किया कि भाई हीट को हम कन्वर्ट कर सकते हैं कार्य में। उन्होंने क्या दिया कि वन calorie is equal to 4.18 joule. तो ये जो 4.8, तब जे मैकेनिकल इक्विवेलेंट जिसे जे से डिनोट किया जाता है, उन्होंने बोला कि मैकेनिकल इक्विवेलेंट होता है 4.18 joule calorie per joule, sorry joule per calorie, 4.18 joule per calorie. आप इसे 4.2 भी लिख सकते हैं, कभी कभी लिखा जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है 4.18 जूल पर कैलोरी। ये जे है क्योंकि जूल ने डिस्कवर किया था, उन्होंने ये एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया था, तो इसे जे से डिनोट किया जाता है। और ये यही चीज है, निम्न में से कौन सा सही यही है, ठीक ना, वर्क अपॉन हीट और ये है मैकेनिकल इक्विवेलेंट, ठीक है। जब कुछ पानी का लगातार मंथन किया जाता है तब उसका ताप बढ़ जाता है, ठीक है। तो जब, क्योंकि मैकेनिकल एनर्जी सारा कन्वर्ट हो जाता है हीट एनर्जी में, हीट एनर्जी में कन्वर्ट होगा तभी तो ताप बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, ठीक ना। तो यांत्रिक ऊर्जा का रूपांतरण होता है उसमें ऊर्जा में। वाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च होता है? तो ये होता है क्योंकि बॉयलर के अंदर हाई प्रेशर जनरेट करके उसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है उसे बढ़ाया जा सकता है। तो बॉयलर के अंदर उच्च दाब होता है, ठीक ना, यानी कि हाई प्रेशर। तो इस ग्यारह नंबर का क्वेश्चन का आंसर हो गया सी।
अगला प्रश्न देखिए, शीतकाल में हैंड पंप का पानी गर्म होता है क्योंकि? तो हैंड पंप से पानी गर्म इसलिए आता है क्योंकि हमारे वातावरण का टेम्परेचर कम होता है और पृथ्वी यानी पृथ्वी के बाहर का टेम्परेचर कम होता है और पृथ्वी के अंदर का टेम्परेचर ज्यादा होता है, इसीलिए तो पृथ्वी के भीतर तापमान वायुमंडल के तापमान से अधिक होता है, यही हमारा आंसर है। अगला है, एसआई सिस्टम में ताप की इकाई क्या है? एसआई सिस्टम में ध्यान देना है, हम लोग इंडिया में, हमारे इंडिया में सेल्सियस फ़ारेनहाइट में ज्यादा टेम्परेचर को मेजर करते हैं, बट एसआई सिस्टम में एसआई यूनिट टेम्परेचर का केल्विन होता है, ठीक है, सेल्सियस या सेंटीग्रेड नहीं लगाना है। और ये भी ध्यान रखिए कि डिग्री जो है, डिग्री जो है वो सेल्सियस और फ़ारेनहाइट के साथ ही यूज किया जाता है, केल्विन के साथ यूज नहीं किया जाता है। अगला है, इनमें से कौन उष्मा का मात्रक नहीं है? उष्मा को हम कैलोरी, जूल, किलो कैलोरी में मापते हैं और डिग्री सेल्सियस में मेजर करते हैं हम टेम्परेचर को, बट ये टेम्परेचर का एसआई यूनिट नहीं है। एसआई यूनिट टेम्परेचर का क्या है? केल्विन, ठीक है, तो उष्मा का मात्रक नहीं है डिग्री सेल्सियस। ताप का एसआई मात्रक क्या है? ठीक है, बस यही क्वेश्चन है, जो तेरह नंबर है वही पंद्रह नंबर है, तो इसका एसआई मात्रक केल्विन है। देखिए काफी सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जो रिपीट होगा, तो जो क्वेश्चन रिपीट होगा वो वो मैं आपको नहीं बताऊंगा, वो आपसे मैं पूछूंगा कमेंट बॉक्स में उसका आंसर। अगला है, एक किलो कैलोरी उष्मा का मान होता है। अभी थोड़ी देर पहले चर्चा किए थे कि जूल ने ये रिलेशन दिया था कि one calorie is equal to four point one eight joule, ठीक है। अब हमें ये कैलोरी में दे रखा है तो हम चाहते हैं कि इसे किलो कैलोरी में कन्वर्ट कर दे, तो हम हजार से डिवाइड लगाएंगे इसमें, तो यहाँ से कन्वर्ट हो जाएगा एक किलो कैलोरी, तो ये हो जाएगा four point one eight ten to the power three joule. तो हमारा आंसर हो गया ये, ठीक है। फोर पॉइंट वन एट को कभी कभी फोर पॉइंट टू भी लिख देते हैं। अगला है, जलप्रपात के अधस्थल पर जल का तापमान ऊपर की अपेक्षा अधिक हो, अधिक होता है। ऊपर के अपेक्षा अधिक होने का कारण क्या है? तो जलप्रपात पर जो जल जो नीचे आती है तो सारा काइनेटिक एनर्जी, सारा काइनेटिक एनर्जी कन्वर्ट हो जाता है हीट एनर्जी में, ठीक है। अब ये नीचे गिरता है तो काइनेटिक एनर्जी तो होता है ना इसमें, तो सारा कन्वर्ट हो जाता है नीचे कहाँ, हीट एनर्जी में, सारा काइनेटिक एनर्जी, तो गतिज ऊर्जा उष्मा में बदल जाती है। यही इस क्वेश्चन का आंसर है। अगला है, गर्मियों में ताप 46 डिग्री सेल्सियस हो जाने पर भी ऊंट गर्मी में राहत महसूस करता है। तो रेगिस्तान में जो ऊंट होता है वो लंबे समय तक चलने के बाद भी हाई टेम्परेचर पर भी उसके शरीर से पसीना नहीं निकलता है, क्योंकि उसके अंदर भाई खासियत होता है कि वो अपने टेम्परेचर को, बॉडी टेम्परेचर को बढ़ा देता है और वातावरण के लगभग अनुकूल कर लेता है। तो वातावरण का टेम्परेचर और उसके बॉडी टेम्परेचर में ज़्यादा फर्क नहीं होता, उसके कारण उसे पसीना भी नहीं निकलता है काफ़ी दूर चलने के बाद भी गर्मियों में भी, ठीक है। तो 40 डिग्री सेल्सियस हो जाने पर भी गर्मी में राहत महसूस करता है ऊँट, क्योंकि वो अपने बॉडी के टेम्परेचर को बढ़ा देता है, ठीक है ना। अगर 46 है तो देखिए 42 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ा देता है, लगभग सेम कर देता है। अगला है, बर्फ पर दाब बढ़ने से उसका गलनांक।
अगर हम किसी सबस्टांस पर प्रेशर डालते हैं तो उसका मेल्टिंग, तो वो मेल्ट करने लगता है, और वापस हम जब उसे प्रेशर हटा देते हैं तो वो फ्रीज कर जाता है, ठीक है। तो प्रेशर अगर हम बर्फ पर बढ़ा दें, अगर ये मान लीजिए आइस होता, अगर हम इसे प्रेशर डालेंगे तो इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, घट जाएगा। अगला है गैस तापमापी द्रव तापमापी की तुलना में ज्यादा संवेदी होते हैं। मान लीजिए पानी है, ठीक है, पानी है और गैस है, अगर हम इस दोनों को सेम टेम्परेचर दें, ठीक ना, तो ज्यादा एक्सपांड कौन करेगा? मान लीजिए इसको हम गर्म किए, इसको भी हम टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस 50 डिग्री सेल्सियस दोनों को रखें, तो ज़्यादा एक्सपेंड कौन करेगा? ज़्यादा एक्सपेंड ऑफकोर्स गैस करेगा। गैस के पार्टिकल काफ़ी दूर दूर होते हैं, ज़्यादा मोशन में होते हैं, तो क्योंकि गैस ज़्यादा एक्सपेंड करता है इसीलिए ज़्यादा ये, ये सेंस, ज़्यादा सेंसिटिव होता है ये गैस तापमापी। तो इसका आंसर हो जाएगा का प्रसार गुणांक अधिक होता है, ठीक है, ये बी नंबर आंसर। ताप युग्म तापमापी किस सिद्धांत पर आधारित है? थर्मोकपल थर्मोमीटर। देखिए थर्मो वर्ड से आप समझ रहे होंगे कि टेम्परेचर से रिलेटेड कुछ कोई बात है। कपल मीन्स पेयर की बात की जा रही है, और थर्मोमीटर आप जानते हैं मेजर करने वाली चीज होती है, इंस्ट्रूमेंट। तो एक्चुअली ये सीबेक इफेक्ट पर आधारित है, ठीक है। अब ये थर्मोकपल थर्मोमीटर क्या होता है, दो जंक्शंस है, एक हॉट है और एक कोल्ड है। इस दोनों को, इस दोनों जंक्शंस को कनेक्ट कर दिया जाता है दो अलग अलग मेटल वायर से। ध्यान रखना है, दो अलग अलग, ये दोनों सेम नहीं होगा, ये दोनों अलग अलग मेटल से कनेक्ट कर दिया जाता है। अगर ये हॉट है, ये कोल्ड है, ये दो अलग अलग मेटल है, तो इसमें क्या होगा, पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हो जाएगा। अगर हम यहाँ एक गैल्वेनोमीटर लगा दें तो इसमें आप गैल्वेनोमीटर में रीडिंग रीडिंग शो होने लगेगा, ये रीडिंग करेगा। किसके कारण करेगा? टेम्परेचर के कारण नहीं, टेम्परेचर डिफरेंस के कारण, ठीक है, टेम्परेचर डेल्टा टी के कारण। अगर हम इस दोनों का टेम्परेचर सेम कर दे तो पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ रीड नहीं होगा। तो पोटेंशियल डिफरेंस हमें मिला है, हम टेम्परेचर का पता कैसे करें? तो हर अलग अलग टाइम पर अलग अलग पोटेंशियल डिफरेंस पे अलग अलग टेम्परेचर का लिस्ट बनाया जा सकता है, या फिर एक कैलिब्रेटेड गैल्वेनोमीटर आता है उसे अगर यहाँ हम लगा दें तो डायरेक्ट टेम्परेचर मेजर किया जा सकता है, ठीक है, टेम्परेचर डिफरेंस मेजर किया जा सकता है। तो ये एक्चुअली आधारित होता है सीबेक इफेक्ट पे। अगला है अत्यधिक ऊंचे तापों की माप की जाती है। एक होता है द्रव तापमापी, ये मेजर करता है माइनस तीस डिग्री सेल्सियस से साढ़े तीन सौ डिग्री सेल्सियस तक। एक होता है गैस तापमापी। इस गैस तापमापी में अगर गैस हाइड्रोजन है, अगर गैस हाइड्रोजन है तो ये 500 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर मेजर कर सकता है। अगर नाइट्रोजन है तो ये 1500 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर मेजर कर सकता है। एक होता है प्लेटिनम, जो आप देख रहे हैं यहाँ, प्लेटिनम प्रतिरोधी प्रतिरोध तापमापी, ये मेजर कर सकता है माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से 1200 डिग्री सेल्सियस तक। और एक होता है थर्मोकपल थर्मोमीटर, जो भी हम जस्ट ऊपर देखे हैं, तापयुग तापमापी, ये मेजर कर सकता है माइनस दो सौ डिग्री सेल्सियस से 1600 डिग्री सेल्सियस तक। ये सब आपको ध्यान में रखना है। अब अगर किसी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर 800 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा है, ठीक है, अगर 800 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा है इस टेम्परेचर का, तो ये एनर्जी रेडिएट करेगा और एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट आता है जिसे हम दूर से ही इस ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर बता देंगे। जैसे कि अगर सन का टेम्परेचर पता करना हो तो हम इस, इस इंस्ट्रूमेंट का यूज कर सकते हैं। ये इंस्ट्रूमेंट होता है पूर्व विकिरण तापमापी, ठीक है, यानी कि 800 डिग्री सेल्सियस से अगर टेम्परेचर ज़्यादा है तो हम इसका यूज कर सकते हैं। अगर 800 डिग्री सेल्सियस से कम होगा तो हम इसका यूज नहीं करेंगे, क्योंकि इससे इतना ज़्यादा रेडिएशन नहीं होगा कि ये पूर्ण विकिरण तापमापी उत, उत, तापमापी इसे मेजर कर पाए। तो ये जरूरी है कि 800 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हो और ये स्टीफन के प्रिंसिपल पर आधारित है, ठीक ना। तो 800 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होना चाहिए और सूर्य का तापमान हम इससे मेजर कर सकते हैं। अगला है पूर्व विकिरण उत्तापमापी टोटल रेडिएशन पैरोमीटर किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ये स्टीफन के नियम पर आधारित है। दूर की वस्तुएं वस्तुओं जैसे सूर्य आदि का ताप किसी तापमापी के, किस तापमापी के द्वारा मापा जाता है? जस्ट थोड़ी देर पहले देखे हैं, बता चुके हैं आपको किससे मापा जाता है। आप हमें बताना कमेंट बॉक्स में किससे मापा जाता है, ताप युग्म तापमापी से या फिर प्लेटिनम प्रतिरोध तापमापी द्वारा या फिर पूर्ण विकिरण उत्तापमापी द्वारा या फिर इनमें से कोई नहीं। अगला है ठंडे देशों में पारा के स्थान पर अल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है, यानी ज्यादा यूज में लिया जाता है अल्कोहल, अल्कोहल को। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि पारा जो है वो माइनस थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस पे ही जम जाता है और अल्कोहल जो होता है वो माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री सेल्सियस पर जमता है। तो अगर टेम्परेचर मान लीजिए उनचालीस डिग्री से कम होगा ठंडे देशों में तो पारा तो जम जाएगा, तो फिर ये मेजर कैसे करेगा? इसीलिए इसका अल्कोहल का यूज ज्यादा किया जाता है। तो हमारा आंसर है अल्कोहल का द्रवांक निम्नतर होता है। अगला प्रश्न है विकिरण पैरोमीटर से कितना तापक्रम नापा जा सकता है या मापा जा सकता है? चर्चा कर चुके हैं, 800 डिग्री सेल्सियस से ऊपर होना चाहिए। अगला है थर्मोकपल द्वारा बनाया जाता है। थर्मोकपल सीबेक इफेक्ट पर जो आधारित है, बात किए हैं, दो जंक्शन हॉट कोल्ड, दो अलग अलग दो अलग अलग मेटल के वायर होना चाहिए, ठीक है। तो दो असदृश धातुओं, ठीक है ना, यही है कि दो अलग अलग मेटल्स के वायर होना चाहिए, तब जाकर पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होगा। अगला है सूर्य का ताप मापा जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर देना, क्वेश्चन नंबर लिख दीजिएगा वहां पर कि 28 का ये आंसर है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं, इसीलिए आपको बताना है।
तो ये फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में रिलेशन दिया गया है, चार ऑप्शन है, बताना है कि कौन सही है। तो आप याद रखें कि फ़ारेनहाइट और सेल्सियस में रिलेशन होता है F is equal to nine by five C plus thirty two degree. ये रिलेशन आपको ध्यान में रखना है। फ़ारेनहाइट, फ़ारेनहाइट एक साइंटिस्ट थे, जर्मन साइंटिस्ट। अब देखिए ये रिलेशन होता है, बस थोड़ा सा आपको आगे पीछे करना है, इधर उधर करना है और कोई ना कोई आंसर आ जाएगा।
तो 32 को हम लेफ्ट में ले आते हैं तो F माइनस थर्टी टू, नाइन को हम नीचे ले आते हैं और ये C अपॉन फाइव, तो ये बी नंबर ऑप्शन सही है, तो हमारा आंसर बी है। अगला पूछा है सेल्सियस में बताना है कि सेल्सियस में वाटर का बॉइलिंग पॉइंट और फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है। आप सभी को पता है बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस और फ्रीजिंग पॉइंट 0 डिग्री सेल्सियस होता है। अगला प्रश्न है ताप के सेल्सियस पैमाने पर परम शून्य ताप क्या होता है। सेल्सियस में बताना है एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर कितना होता है। तो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर हमेशा आपको ध्यान रखना है कि जीरो केल्विन होता है, ठीक है। ऐसा मत कीजिएगा कि परम शून्य ताप आप जीरो डिग्री सेल्सियस पर टिक कर दें। देखिए ऑप्शन भी देने वाला भी ये सोचा है कि आप जीरो डिग्री सेल्सियस टिक कर सकते हैं, इसलिए पहले नंबर में रखा है, ठीक है। लेकिन ये गलत है, जीरो केल्विन पर होता है और केल्विन सेल्सियस में रिलेशन आपको ध्यान रखना है, ये दो सौ तिहत्तर, दो सौ तिहत्तर पॉइंट एक पाँच होता है, बस आप दो सौ तिहत्तर ही याद रखिए, ये होता है केल्विन में। सी डिग्री सेल्सियस में यहाँ वैल्यू पुट कीजिएगा, दो सौ तिहत्तर ऐड कीजिएगा, केल्विन में हमारा आंसर आएगा। तो अगर हम यहाँ जीरो डाल दें केल्विन के जगह पे तो सी डिग्री, डिग्री सेल्सियस में हमें क्या मिल जाएगा, माइनस दो सौ तिहत्तर, ठीक है, माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। तो zero kelvin absolute zero temperature यानी कि परम शून्य ताप होता है जीरो केल्विन, जीरो केल्विन और सेल्सियस में माइनस दो सौ तिहत्तर केल्विन, सॉरी दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस जो भी जस्ट निकाले हैं। अगला है केल्विन मान से मानव शरीर का सामान्य ताप है। मानव शरीर का नॉर्मल, सॉरी ह्यूमन बॉडी, ठीक है, तो मानव शरीर का जो सामान्य ताप होता है यानी कि नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो होता है 37 डिग्री सेल्सियस। अब हमें केल्विन में बात पूछा है, केल्विन में पूछ रहा है तो हम क्या करेंगे, 30 डिग्री सेल्सियस यहाँ पुट करेंगे, दो सौ तिहत्तर में ऐड करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 310। तो डिग्री सेल्सियस में 37 डिग्री सेल्सियस, केल्विन में 310 केल्विन। फ़ारेनहाइट में भी आपसे पूछा जा सकता है, फ़ारेनहाइट में भी अगर आपको निकालना हो तो इस 37 डिग्री सेल्सियस को हम इस सी की जगह पुट करेंगे, 32 उसमें ऐड करेंगे तो फ़ारेनहाइट में निकल कर आ जाएगा। ये लगभग 98 होता है, 98 डिग्री, 98 डिग्री फ़ारेनहाइट। कौन सा ताप सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट दोनों मापक्रम में एक समान होता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट दोनों में एक ऐसा टेम्परेचर जो सेंटीग्रेड में भी वही होता है, फ़ारेनहाइट में भी वही होता है। तो इसे सॉल्व करने के लिए ये जो इक्वेशन है F is equal to nine by five C plus thirty two, इसमें हम क्या करेंगे, F बराबर C पुट करेंगे तो हमारा आंसर माइनस चालीस डिग्री निकल कर आएगा। आप चाहे तो देखिए बनाकर दिखाते हैं आपको। हम यहाँ क्या करते हैं, F की जगह पर C पुट कर देते हैं, तो यहाँ C है कि पूछा गया है कि फ़ारेनहाइट और सेल्सियस दोनों में बराबर होना चाहिए, nine by five C plus thirty two, तो ये हो जाएगा five C plus nine C plus ये टेन और ये फिफ्टीन। इस बार हम क्या करेंगे, फाइव सी को इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा फोर सी और ये हो जाएगा माइनस एक सौ पचास।
इसे हम सॉल्व, सॉरी ये वन एक सौ पचास, एक सौ साठ, ठीक है, ये एक सौ साठ हो जाएगा। और सी का वैल्यू निकालेंगे तो चार से हम इसे कट करेंगे तो ये माइनस चालीस डिग्री, ये माइनस चालीस डिग्री आएगा। तो ये हमारा आंसर है डी, ठीक है। चलते हैं थर्टी फाइव पे। तो न्यूनतम संभव ताप, न्यूनतम संभव ताप जीरो डिग्री सेल्सियस नहीं होता है, न्यूनतम संभव ताप होता है जीरो केल्विन, यानी जीरो केल्विन यानी माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। अगला है फ़ारेनहाइट स्केल पर किसी वस्तु का ताप 212 डिग्री फ़ारेनहाइट है, सेल्सियस पैमाने पर उस वस्तु का ताप क्या हो, यानी आपको कन्वर्ट करना है 212 डिग्री फ़ारेनहाइट को डिग्री सेल्सियस में। तो कन्वर्ट कर सकते हैं हम, F is equal to nine by five C plus thirty two degree. दो सौ बारह फ़ारेनहाइट है, ये नाइन बाई फाइव हमें सी का वैल्यू चाहिए, नाइन बाई फाइव सी दो सौ बारह को दो सौ बारह में से बत्तीस को हम माइनस करेंगे तो मिलेगा एक सौ अस्सी, इसे हम कट करेंगे ट्वेंटी टाइम्स, ये सी आ जाएगा हंड्रेड डिग्री, ठीक है। तो सौ डिग्री सेल्सियस हमारा आंसर है। अगला है सेल्सियस, सेल्सियस पैमाने पर zero degree Celsius Fahrenheit scale ये कितने डिग्री सेल्सियस बराबर है, यानी जीरो डिग्री सेल्सियस कितना डिग्री फ़ारेनहाइट के बराबर होता है, इसे बना सकते हैं। इस बार आपको यहाँ सी के जगह पर जीरो पुट करना है, तो जीरो पुट करेंगे तो F equal to thirty two आ जाएगा, तो F equal to thirty two degree answer. मानव शरीर का सामान्य तापक्रम 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट है, यानी कि इस बार आपको कन्वर्ट करना है 98.4 को सेल्सियस में। इस प्रश्न का उत्तर आप दीजिएगा क्योंकि दो क्वेश्चन बता चुके हैं इस टाइप का। फ़ारेनहाइट मापक्रम पर सामान्य वायुमंडलीय दाब पर उबलते पानी का ताप होता है। हम जो वायुमंडल में रहते हैं, वायुमंडलीय दाब के अंदर रहते हैं, वहां पानी उबलता है जीरो डिग्री सेल्सियस पे, तो हमें आंसर देना है फ़ारेनहाइट में। तो अगेन आप यहाँ सी की जगह पर जीरो सौ डिग्री सेल्सियस पुट कीजिएगा, फ़ारेनहाइट में थर्टी टू इसमें ऐड कीजिएगा, हमारा जो आंसर आएगा वही ऑप्शन में होगा। आप बताना है आपको थर्टी नाइन क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में। अगला है दिल्ली में जल का क्वथनांक हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है, तो मसूरी में जल का तापमान क्या होगा? तो मसूरी हिल स्टेशन है, जैसे जैसे हम हाइट पे जाएंगे ऊपर की ओर, प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होगा, कम हो जाएगा, ठीक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होगा, और जब एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होगा तो बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाएगा, तो 100 डिग्री सेल्सियस से कम हो जाएगा। हमारा आंसर यही है। एक मनुष्य का तापक्रम, एक मनुष्य का तापक्रम 60 डिग्री सेल्सियस है, तो फ़ारेनहाइट में इसका आंसर क्या होगा? देखिए रेलवे में पूछा हुआ है आरआरबी 2004 में, आप बताना इसका आंसर, क्योंकि डिस्कस कर चुके हैं। F is equal to nine by five C plus thirty two degree, बस इसमें सी की जगह पर साठ पुट करना है, फ़ारेनहाइट में आंसर आएगा। आप कमेंट बॉक्स में बताइए। अगला है किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापक्रम होता है, इस बार 37 डिग्री सेल्सियस होता है, ये तो हमें पता है, 310 केल्विन होता है, ये तो हमने देख ही लिया। इस बार हमसे पूछा है फ़ारेनहाइट में, तो फ़ारेनहाइट में आंसर को बताना है। F is equal to nine by five C plus thirty two degree, इसे इस रिलेशन का यूज करना है। सी की जगह पर हम सैंतीस डिग्री डालेंगे, हमारा आंसर फ़ारेनहाइट में आ जाएगा। आप डालकर चेक कर लेना, 98 डिग्री, 98.4 आएगा। अगर दो, हाँ, 98.98.4 ही है एक्चुअल में, तो 98 डिग्री अप्रोक्सीमेट आप ले सकते हैं। यही हमारा आंसर है, आप चेक भी कर लेना। एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप होता है, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है, तो ये हमारा आंसर है। देखिए 98 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, 310 केल्विन होता है और सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। अगला प्रश्न है, धातु की चायदानियों में लकड़ी के हैंडल क्यों लगे होते हैं? अगर लकड़ी के हैंडल नहीं लगेगा तो हमारा हाथ जल जाएगा, क्योंकि हीट का ट्रांसफर हो जाएगा। अगर यहाँ मान लीजिए आग लगा दे, ठीक है, आग लगा दे तो हीट का ट्रांसफर धीरे धीरे, अगर हम यहाँ इसको पकड़ना, हाथ से पकड़ेंगे यहाँ पे, इसी टाइप का होता है ना चाय दानी, तो यहाँ अगर गर्म होगा तो ये हीट का ट्रांसफर हो जाएगा हमारे हाथों तक, हमारा हाथ जल सकता है। अगर हम इसमें लकड़ी का हैंडल लगा देते हैं, तो क्योंकि लकड़ी जो होता है वो पुअर कंडक्टर होता है हीट का, कुचालक होता है, ये हीट का ट्रांसफर नहीं करेगा, करेगा लेकिन स्लो करेगा, उसमें हमारा हाथ नहीं जलेगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, लकड़ी उष्मा की कुचालक होती है। अगला है, जब गर्म पानी को मोटे कांच के गिलास के ऊपर छिड़का जाता है तो वो टूट जाता है, क्योंकि कांच भी होता है वो पुअर कंडक्टर ऑफ हीट होता है, वो भी कुचालक होता है हीट का। तो जहां जहां हम पानी छिड़केंगे वहां वहां ग्लास फैलने लगेगा। अब फैलने के लिए उसको जगह चाहिए, आखिर में जगह है उसके पास, पूरा ग्लास में जगह है, लेकिन पूरे ग्लास में हीट पहुंचेगा ही नहीं, क्योंकि हीट पुअर कंडक्टर है, उसको पूरे ग्लास में पहुंचने में टाइम लगेगा। और तब तक क्या होगा, वो ग्लास ब्रेक कर जाएगा, क्योंकि वो तेजी से फैले, फैलना चाहेगा और तेजी से वो फैल नहीं पाएगा, उसको उतना जगह नहीं मिलेगा, तो वो टूट जाएगा। अचानक ही ग्लास विस्तारित हो जाता है। यही हमारा आंसर है। पानी का घनत्व किस ताप पर अधिकतम होता है? तो पानी का ताप अधिकतम चार डिग्री सेल्सियस पर होता है। आप ये ग्राफ अपने माइंड में सेट कर लें, ये काफी काम का चीज है। ये सिर्फ ऐसा वाटर में ही होता है, बाकी किसी में भी नहीं होता है। ये ऊपर घनत्व है और ये नीचे तापमान है। ग्राफ ये होता है। ये जो देख रहे हैं ये मैक्सिमम डेंसिटी है, मैक्सिमम घनत्व को आप देख रहे हैं, इस लाइन पे घनत्व है वाई एक्सिस पे, तो ये जो मैक्सिमम घनत्व होता है वो चार डिग्री सेल्सियस पे होता है, याद रहे चार डिग्री सेल्सियस। अब चार डिग्री सेल्सियस से हम चाहे पीछे आए या चार डिग्री सेल्सियस से हम चाहे आगे जाएं, डेंसिटी हमेशा वाटर का कम होगा, सिर्फ मैक्सिमम होगा तो चार डिग्री सेल्सियस पे, इसीलिए इस ग्राफ को आप ध्यान में रखें। अगला है, जब बर्फ को जीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो जल की आयतन क्या होता है? ये हमने ग्राफ ड्रॉ किया, यहाँ क्या है डेंसिटी, यहाँ क्या है टेम्परेचर। ग्राफ अभी जस्ट हमने देखा था, ये ग्राफ काफी यूजफुल है, आप इसे ध्यान में रखेंगे। अब देखिए चार डिग्री सेल्सियस पे तो ज्यादा होता है घनत्व, सबसे ज्यादा होता है, मैक्सिमम होता है, बता चुके हैं। चार डिग्री सेल्सियस से ज्यादा जाए या कम आए घनत्व कम हो जाएगा। हमें जाना है जीरो से दस, तो जीरो यहाँ होगा, अगर जीरो यहाँ होगा तो घनत्व सबसे कम होगा।
ठीक है, तो चार डिग्री सेल्सियस तक तो ये घनत्व बढ़ रहा है, चार डिग्री सेल्सियस तक घनत्व बढ़ेगा, चार डिग्री सेल्सियस तो मैक्सिमम होगा। सॉरी, इसमें आयतन के बारे में पूछा गया है, ये ग्राफ गलत ड्रॉ किया है, हमें आयतन और टेम्परेचर में चाहिए। ये ग्राफ सही है बट डेंसिटी टेम्परेचर के लिए हमें आयतन पूछा, यानी वॉल्यूम टेम्परेचर। वॉल्यूम टेम्परेचर में ये होगा, वॉल्यूम टेम्परेचर का ग्राफ ये होता है। ठीक है, ये चार डिग्री सेल्सियस। अब देखिए जीरो डिग्री सेल्सियस पे वॉल्यूम, इस ग्राफ को थोड़ी देर के लिए भूल जाइए आप, मन में रखिए लेकिन थोड़ी देर के लिए भूल जाइए, इस ग्राफ पे फोकस कीजिए। वॉल्यूम और टेम्परेचर के बारे में हमसे पूछा गया है। तो जीरो डिग्री सेल्सियस पे वॉल्यूम सबसे ज्यादा है, देख रहे हैं आप, सबसे ज्यादा है। और जीरो से हम चार तक अगर जाएं तो वॉल्यूम क्या हो रहा है, कम हो रहा है। ठीक है, वॉल्यूम क्या हो रहा है, कम हो रहा है जीरो से चार तक। और चार डिग्री सेल्सियस पे वॉल्यूम सबसे कम हो जा रहा है, यानी कि जीरो से चार तक तो क्या होगा, पहले कम होगा। तो देखते हैं ऑप्शन में कहीं है, पहले कम होगा। और चार डिग्री सेल्सियस के बाद आप देख रहे हैं वॉल्यूम फिर से बढ़ने लगा, वॉल्यूम फिर से बढ़ने लगा चार डिग्री सेल्सियस के बाद, तो उसके बाद बढ़ती है। तो ये हमारा आंसर है। अगला है, यदि जल दस डिग्री सेल्सियस से जीरो डिग्री सेल्सियस तक ठंडा किया जाए तो क्या होगा। ये हमने देखा, ये वॉल्यूम है, ये टेम्परेचर है, ये चार डिग्री सेल्सियस है टेम्परेचर, और यहाँ पर वॉल्यूम मिनिमम होता है, मिनिमम आयतन या वॉल्यूम। हमें क्या करना है, दस से जीरो आना है, तो दस यहाँ पे होगा, मान लेते हैं यहीं होगा दस, चार के बाद ही होगा। ये दस डिग्री सेल्सियस से अब हमें इधर आना है, इधर की ओर आना है, यानी देख रहे हैं पहले क्या हो रहा है, वॉल्यूम कम हो रहा है, पहले वॉल्यूम कम हो रहा है, चार डिग्री सेल्सियस पर कम से कम हो जाएगा और चार डिग्री सेल्सियस के बाद ये फिर से बढ़ने लगेगा। तो इस बार क्या होगा, पहले कम होगा तब बढ़ेगा। तो जल का आयतन लगातार घटेगा, लगातार घटेगा नहीं। पहला ऑप्शन देखते हैं, जल का आयतन चार डिग्री सेल्सियस तक कम होगा फिर बढ़ेगा। जी बिल्कुल, चार डिग्री सेल्सियस तक कम होगा उसके बाद बढ़ेगा, ये हमारा आंसर है सही। अगला देखते हैं, साइकिल के ट्यूब अधिकांशतः गर्मियों में क्यों फटते हैं? यही हमारा आंसर सही है, गर्मी के कारण ट्यूब फट जाता है। ये हमारा ट्यूब है, इसके अंदर हवा भरा हुआ है, तो इसके अंदर हवा में काफी एयर पार्टिकल्स हैं, ठीक है। तो ये पार्टिकल्स जब हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो आपको पता है अणुओं की चाल बढ़ जाएगी। अब ये अणु का चाल बढ़ जाएगी तो ये अणु क्या है, इस पे प्रेशर एग्जर्ट करेगा, ठीक है, ये इनसाइड द ट्यूब. तो अब हाई प्रेशर अंदर डेवलप हो जाएगा, तो इस हाई प्रेशर, हर कोई हाई प्रेशर से लो प्रेशर में जाना चाहता है, तो इस हाई प्रेशर से लो प्रेशर में जाने के लिए ही अब ये जाना चाहता है, लेकिन ये नहीं जा पाएगा, तो बिल्कुल फट जाएगा ट्यूब। यही कारण है। तो गर्मियों के कारण ट्यूब फट जाता है, इस, इनका कहना, इस ऑप्शन का कहने का मतलब यही है कि टेम्परेचर बढ़ने के कारण। अगला है, थर्मस फ्लास्क के आविष्कारक हैं, ये साइंटिस्ट है डिवार, इन्होंने किया था। अगला है, लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त क्यों हो जाती हैं? लोलक घड़ी का टाइम पीरियड होता है two pi root under L by G. लोलक घड़ी ये जो आप देख रहे हैं ये मेटल का होता है और इसी का लेंथ होता है एल, जो आप यहाँ देख रहे हैं। तो जब भी ये लेंथ इंक्रीज करेगा तो टाइम पीरियड इंक्रीज करेगा। कभी-कभी आपसे जी के बारे में पूछ सकता है कि इस लोलक घड़ी को चंद्रमा पर ले जाए तो क्या होगा। आपको पता है चंद्रमा पर जाते हैं तो जी कम हो जाता है। तो टाइम पीरियड एल के साथ डायरेक्टली रिलेशन है और टाइम पीरियड का जी के साथ इन्वर्सली रिलेशन है। तो अगर हम लेंथ बढ़ा दें, सुस्त सुस्त क्यों हो जाती है पूछा गया है, तो गर्मी में ये मेटल क्या होता है, फैलता है। तो फैलने के कारण इसका लंबाई ज़्यादा हो जाएगा, यानी कि लेंथ बड़ा हो जाएगा। लेंथ बड़ा हो जाएगा तो टाइम भी बड़ा हो जाएगा, टाइम पीरियड बड़ा हो जाएगा। यानी इसका मतलब ये मत समझना कि टाइम पीरियड ज़्यादा हो गया तो ये फास्ट हो गया। कभी-कभी ऐसा मन में आ सकता है अगर आप ज़्यादा ध्यान से ना सोचे तो। आप इसे इजीली समझ सकते हैं। मान लीजिए कि आपका फ्रेंड आपको टाइम देता है कि मैं पाँच मिनट में आया और वो आता है आधा घंटे बाद, तो ज़्यादा सुस्त कौन हुआ, ज़्यादा टाइम कौन लिया? आपको तीस मिनट, आप जरूर बोलेंगे यार इतना टाइम क्यों लगा, सुस्त हो क्या, ठीक है, आपको ज़्यादा इंतजार करना पड़ा। तो गर्मियों के दिन लंबे होने के कारण यह हमारा आंसर नहीं है। लोलक की लंबाई बढ़ जाती है इसके, जिससे इकाई दोलन में लगा हुआ समय बढ़ जाता है। ये हमारा सही आंसर है क्योंकि लोलक की लंबाई बढ़ जाती है। ये फार्मूला आप ध्यान रखिए। अगला है, एक धातु के ठोस गेंद के अंदर कोटर है। कोटर मीन्स होता है कैविटी। जब इस धातु की गेंद को गर्म किया जाता है तो कोटर का आयतन, जब धातु फैलेगा ना, फैलेगा तो ओवरऑल क्या होगा, अंदर जो भी लेयर्स होंगे मेटल का, यह मेटल का है, ठीक है ना, ये देखिए मेटल का है, तो ये जो गेंद है कई सारे लेयर से मिलकर बने होते हैं, तो हर लेयर का त्रिज्या रेडियस इंक्रीज होगा, तो ओवरऑल जो कैविटी होगा उसका भी रेडियस इंक्रीज होगा, और रेडियस इंक्रीज होगा तो आयतन इंक्रीज होगा, तो क्या होगा कि आयतन बढ़ेगा। अगला है कि शीत ऋतु में पहाड़ों पर पाइप, पानी की पाइपलाइन फट जाती है क्योंकि आइस का वॉल्यूम ज़्यादा होता है वाटर से, ये सिर्फ वाटर में ही होता है कि आइस जमने पर ज़्यादा वॉल्यूम गेन करता है। तो जब पाइपलाइन में पानी जम जाएगा तो आयतन बढ़ जाएगा, जमने के कारण उसका आयतन बढ़ जाएगा तो वो फट जाता है। ये होता है पाइप में पानी जमने पर फैल जाता है, फैलने का यही मतलब है कि आयतन बढ़ जाता है। अगला है, दो रेल पटरियों के माध्यम जो, जोड़ पर एक छोटा सा स्थान छोड़ दिया जाता है। छोटा स्थान क्यों छोड़ दिया जाता है? क्योंकि धातु गर्मियों में फैलता है, लोहे का होता है, आयरन होता है, तो ये फैलेगा। अब फैलने के लिए उसको थोड़ा सा जगह चाहिए ना, अगर जगह नहीं दिया जाएगा, अगर जगह नहीं दिया गया तो ये क्या होगा, टेढ़ी मेढ़ी हो जाएगा रेल की पटरियां, डायमेंशन बिगड़ जाएगा इसी कारण से, और ये रेल दुर्घटना हो सकती है क्योंकि ऐसे स्थान छोड़ना, छोड़ने से कुछ लागत बचेगी, क्योंकि धातु गर्म करने में फैलती है और ठंडा होने पर संकुचित होती है। ये हमारा सही आंसर है। अगला है, किसी झील की सतह का पानी बस जमने ही वाला है, झील के अधस्थल में जल का क्या तापमान होगा? चार डिग्री सेल्सियस होता है। ग्रुप डी में ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसे समझने का कोशिश कीजिए। देखिए
ये डेंसिटी, ये टेम्परेचर, टेम्परेचर और डेंसिटी के बीच का ग्राफ है। ये चार डिग्री सेल्सियस पे मैक्सिमम होता है। अब चलिए, हमारा ये वातावरण है, ये झील, इसमें पानी, मैं दो लेयर बना चुका हूँ, दो लेयर में ही बात करते हैं, जल्दी आ, समझ में भी आएगा और जल्दी हो भी जाएगा। अभी मान लेते हैं कि वातावरण का टेम्परेचर 6 डिग्री सेल्सियस है। अगर वातावरण का टेम्परेचर 6 डिग्री सेल्सियस है तो जो सरफेस वाला पानी होगा सबसे ऊपर वाला, पहले वो कंटेक्ट में आएगा तो उसका भी टेम्परेचर 6 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। उसके बाद पूरे पानी का टेम्परेचर 6 डिग्री सेल्सियस होगा। लेकिन जब वातावरण का टेम्परेचर अब 6 डिग्री सेल्सियस मान लेते हैं कुछ यहाँ होगा इस ग्राफ पे, ग्राफ को भी देखते रहिएगा, 6 डिग्री सेल्सियस, उस समय डेंसिटी क्या है इसका, यहाँ है इस लाइन पे देखिए यहाँ। अब वातावरण का टेम्परेचर मान लीजिए 5 डिग्री सेल्सियस हो गया, तो 5 डिग्री सेल्सियस होने के बाद सबसे पहले जो वातावरण के डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में पानी है उसका टेम्परेचर भी 5 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा, कम कम हो जाएगा। अब जैसे ही 5 डिग्री सेल्सियस कम होगा तो ये कुछ यहाँ पे होगा 5 डिग्री सेल्सियस, तो इसका डेंसिटी ज़्यादा हो जाएगा। ठीक है, अब देख रहे हैं डेंसिटी ऊपर चला गया है। अगर डेंसिटी ज़्यादा हो जाएगा तो आपको पता होगा कि पानी में जब हम कील डालते हैं तो वो डूब जाता है, क्योंकि कील का डेंसिटी ज़्यादा होता है। ठीक है, तो 5 डिग्री सेल्सियस वाला पानी क्या हो जाएगा, नीचे आ जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका डेंसिटी ज़्यादा हो गया, और 6 डिग्री सेल्सियस वाला पानी ऊपर चला जाएगा। अब ऊपर 6 है, नीचे 5 है डिग्री सेल्सियस। अब वातावरण का टेम्परेचर मान लेते हैं कि 4 डिग्री सेल्सियस हो गया, तो सबसे पहले ऊपर वाला पानी का टेम्परेचर 4 डिग्री सेल्सियस होगा। अब जैसे ही 4 डिग्री सेल्सियस होगा डेंसिटी मैक्सिमम हो जाएगा, देख रहे हैं मैक्सिमम। तो 4 डिग्री सेल्सियस होते ही ये 4 डिग्री सेल्सियस वाला पानी नीचे आ जाएगा और 5 डिग्री सेल्सियस वाला पानी ऊपर चला जाएगा। अब क्या होगा, अब अगर टेम्परेचर मान लेते हैं कि 3 डिग्री सेल्सियस हो गया तो डेंसिटी क्या, ये 3 डिग्री सेल्सियस वाला पानी नीचे जाएगा? नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि 4 डिग्री सेल्सियस पे डेंसिटी मैक्सिमम है, इसके अलावा किसी भी टेम्परेचर पर रहे डेंसिटी कम होगा। तो डेंसिटी जिसका कम रहता है वही ऊपर होता है। तो अब ये पानी नीचे नहीं जाएगा। अब 3 डिग्री सेल्सियस होने के बाद भी ये पानी नीचे नहीं जाएगा। उसके बाद वातावरण का टेम्परेचर 2 डिग्री सेल्सियस होगा, फिर भी ये पानी नीचे नहीं जाएगा क्योंकि 4 डिग्री सेल्सियस पर मैक्सिमम हो चुका है। तो यहाँ भी 2 डिग्री सेल्सियस होगा। अब यहाँ 1 डिग्री सेल्सियस होगा, इसका भी टेम्परेचर 1 डिग्री सेल्सियस होगा। 0 डिग्री सेल्सियस होगा तो ये सब ऊपर वाला पूरा लेयर क्या होगा, बर्फ में जम जाएगा, बर्फ में बदल जाएगा। तो यही कारण है कि ऊपर का परत जो होता है वो बर्फ में कन्वर्ट हो जाता है, फिर भी मछलियां अंदर में लाइफ को अपना सर्वाइव कर पाती हैं। बर्फ ऊपर बर्फ, नीचे पानी। तो हमारा आंसर ये 4 डिग्री सेल्सियस है। अगला देखते हैं, शीतकाल में जब ठंड से जल जम जाता है तो अब मछलियां अन्य जीव, अभी जस्ट ये पहले वाला क्वेश्चन ही है, आपको वहीं पे बता चुके हैं कि ऊपर जम जाता है और नीचे मछलियां फिर भी अपना मस्ती में रहती हैं। तो क्या हो सकता है, जीवित रह सकते हैं क्योंकि जल का केवल ऊपरी परत ही जमता है, बिल्कुल सही है। अगला है, उष्मा के संचरण की विधि है। उष्मा की संचरण की विधि यानी कि हीट एक जगह से दूसरी जगह कितने तरह से जा सकती है। तो ये कंडक्शन,
कन्वेक्शन और रेडिएशन तीनों ये मोड है हीट एक जगह से दूसरी जगह दूसरे जगह जाने का, तो ये उपर्युक्त सभी आंसर है। ऊष्मा के संचरण की किस विधि में पदार्थ के अणु एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जाते हैं? पदार्थ के अणु एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जाते हैं, ये होता है चालन में। आगे हम बताएंगे आपको पूरा, एक बार देख लेते हैं। द्रवों तथा गैसों में ऊष्मा का स्थानांतरण निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा होता है? ये होता है संवहन द्वारा, इसे आप रट लें। अब देखिए थोड़ा, कन्वेक्शन, कंडक्शन, रेडिएशन, ये तीनों तरह से हीट एक जगह से दूसरी तरह दूसरे जगह जाता है। अब कुछ कुछ पॉइंट आपको इसमें याद रखना है। पहला बात, पहला हम देखते हैं कंडक्शन के बारे में। तो कंडक्शन में माध्यम की आवश्यकता होती है, माध्यम चाहिए, यानी कि हीट को एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए माध्यम चाहिए। कन्वेक्शन में भी माध्यम चाहिए, इसमें भी चाहिए। रेडिएशन में माध्यम नहीं चाहिए। ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट है। रेडिएशन में माध्यम नहीं चाहिए। इसके अणु जो होते हैं कंडक्शन में अपना जगह नहीं छोड़ता, इसमें छोड़ता है। अणु के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक ना। कंडक्शन में अपने ही जगह पर अणु रहता है, ठीक है। मान लीजिए ये एक अगर सॉलिड है तो इसके अणु है, तो जैसे अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो ये अपने जगह पे ही रहता है, वाइब्रेट करता है, इधर उधर इधर उधर वाइब्रेट करता है। फिर ये इसको टक्कर मारता है, अपना सारा एनर्जी इसको ट्रांसफर करता है। पहले अगर हम यहाँ पर गर्म करेंगे तो यहाँ पर टेम्परेचर सबसे ज़्यादा होगा, फिर यहाँ का पार्टिकल वाइब्रेट करेगा, ये इसको टक्कर मारेगा, फिर ये वाइब्रेट करेगा, फिर धीरे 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 सारे पार्टिकल में एनर्जी चला जाता है और पूरा मेटल ही गर्म हो जाता है। तो ऐसा सिर्फ कंडक्शन प्रोसेस में ही होता है। कन्वेक्शन में अणु अपना जगह छोड़ता है। रेडिएशन की बात करें तो इसको तो माध्यम ही नहीं चाहिए, इसको तो माध्यम की जरूरत ही नहीं है। वैक्यूम में भी रेडिएट रेडिएशन होगा। उसके साथ ध्यान में क्या रखना है आपको, ये जो रेडिएशन है ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव आपको पता होगा कि ये लाइट की स्पीड से चलता है, three into three into ten to the power eight metre per second. तो ये सब कुछ पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो क्वेश्चन है कि विद्युत केतली में पानी गर्म होता है, कौन से प्रोसेस कंडक्शन, कन्वेक्शन यानी चालन, संवहन और विकिरण, कौन से प्रोसेस के द्वारा विद्युत केतली में पानी गर्म होता है? ये होता है संवहन के कारण, ठीक है। साथ ही याद रखिए संवहन में जो मॉलिक्यूल होते हैं, ठीक है, संवहन में मॉलिक्यूल्स अपने पोजीशन को छोड़ देते हैं, चालन में अपने पोजीशन को मॉलिक्यूल नहीं छोड़ते हैं। और विकिरण एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है। ये जो विकिरण है ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है, इसे किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं है, वैक्यूम में भी ट्रेवल करती है, स्पीड ऑफ लाइट से ट्रेवल करती है ये विकिरण। चालन में माध्यम की जरूरत है, उसके बाद संवहन में भी माध्यम की जरूरत है। पानी और गैस में जो हीट का ट्रांसफर होता है वो संवहन प्रोसेस के द्वारा होता है। अगला है हमारा इस क्वेश्चन का आंसर बी है। सूर्य की उष्मा पृथ्वी पर निम्नलिखित में से किस प्रकार किस प्रकार के संचार माध्यम से आती है? मतलब हीट कैसे पहुंचती है सूर्य से पृथ्वी पर? तो ये पहुंचती है विकिरण के द्वारा।
अब ऐसा तो है नहीं कि यहाँ से लेकर सूर्य तक वातावरण है, वातावरण कुछ किलोमीटर तक है, उसके बाद तो नहीं है, लेकिन फिर भी सूर्य से यहाँ तक उष्मा आती है। इसका मतलब ये हुआ, जिस तरह से लाइट, अगर वातावरण ना हो, हवा ना हो, तो हम साउंड नहीं सुन पाएंगे, लेकिन लाइट आएगी, सूर्य से पृथ्वी तक लाइट आएगी, क्योंकि लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है और वो वैक्यूम में भी ट्रेवल करती है। ठीक है, तो सूर्य से उष्मा पृथ्वी पर आती है विकिरण के द्वारा। उष्मा के स्थानांतरण की किस विधि में माध्यम की आवश्यकता नहीं है? तो यही वो है विकिरण। विकिरण में माध्यम की आवश्यकता नहीं है, क्यों नहीं है? क्योंकि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। उष्मा संचरण की वह विधि है जिसमें माध्यम के कण गति नहीं करते हैं। कौन से विधि में माध्यम के कण यानी पार्टिकल्स ऑफ मीडियम ट्रेवल नहीं करते हैं? किस विधि में? संवहन में करते हैं जी बिल्कुल। विकिरण इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, इसे किसी माध्यम की जरूरत है ही नहीं। चालन में नहीं करते हैं, चालन में तो हमारा आंसर है चालन। अगला प्रश्न है 65, निम्नलिखित में से कौन उष्मा का सर्वोत्तम चालक है? तो ये पारा है, ये चार ऑप्शन के साथ इसका आंसर पारा है, आप ध्यान में रखें। चांदी की उष्मीय चालकता, उष्मीय चालकता इंग्लिश में इसे थर्मल कंडक्टिविटी कहा जाता है, जिसे के से डिनोट किया जाता है। तो चांदी की उष्मीय चालकता तांबे की उष्मीय चालकता की अपेक्षा क्या होता है? तो आप चांदी की उष्मीय चालकता सबसे ज्यादा होती है, उसके बाद कॉपर की, और उसके बाद उसमें चालकता ज्यादा होती है एल्यूमिनियम की। तो ये तीनों आप याद रखें, इस तीनों के बारे में ही पूछा जाता है बार बार। तो इस क्वेश्चन का आंसर है चांदी की ज्यादा उसमें चालकता है तांबे से, तो ये अधिक होती है। बोलोमीटर मापने की एक युक्ति है उष्मीय विकिरण के। बोलोमीटर और एक और पायरोमीटर भी, इससे भी मेजर करते हैं, ये भी दोनों इंस्ट्रूमेंट है, बोलोमीटर पायरोमीटर। ठंड के दिनों में लोहे के गुटके और लकड़ी के गुटके को प्रातः काल में छुए तो, यानी सुबह मॉर्निंग में, तो लोहे का गुटका ज्यादा ठंड लगता है। यानी कि मान लीजिए दो गुटका रखा है, एक है आयरन और दूसरा है वुड, लकड़ी। अब क्या है, ये हमारा वातावरण है। अब वातावरण तो दोनों के लिए सेम है, दोनों एक ही वातावरण में रखा चुक रखा, रखा गया है, और फिर भी आयरन को छूने पर आपको ज्यादा ठंडा लगेगा जबकि लकड़ी को नहीं। तो क्या ऐसा होता है क्या कि आयरन का टेम्परेचर कम होगा, आयरन का टेम्परेचर कम होगा और वुड वाले गुटका का टेम्परेचर ज्यादा होगा? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ऐसा काफी सारे लोग सोच सकते हैं कि इसका टेम्परेचर आयरन के गुटके का कम होगा और लकड़ी के गुटके का ज्यादा होगा। ऐसा नहीं है, टेम्परेचर दोनों का सेम होगा। ठीक है, टेम्परेचर दोनों का सेम होगा। ये फर्क पड़ता है जो हीट ट्रांसफर का रेट है, हीट ट्रांसफर का रेट गुट, आयरन के गुटके में ज्यादा होता है लकड़ी के गुटके से। ठीक है, यानी कि टेम्परेचर जो है, सॉरी हीट जो है, एनर्जी जो है, ये पूरे गुटके में तेजी से फैल जाएगा। ठीक है, लेकिन इसमें तेजी से नहीं फैल पाता है। तो यही है, ऐसा नहीं आपको ये टिक बिल्कुल भी नहीं करना है। देखते हैं ऑप्शन में क्या है, लोहे के गुटके का ताप, देखिए पहला ऑप्शन ही दे दिया आपको कि आप आंसर ये टिक कर दे, लेकिन ध्यान में रखना है इस ऑप्शन को, लोहे के गुटके का ताप लकड़ी के गुटके से कम है, ये बिल्कुल भी ऑप्शन नहीं होगा। टेम्परेचर दोनों का सेम है, रेट ऑफ हीट ट्रांसफर दोनों में अलग अलग है। तो हमारा आंसर क्या होगा, लकड़ी की तुलना में लोहे लोहा उष्मा का खराब चालक है। बिल्कुल सही, यही आंसर है। लोहा उष्मा नहीं, सॉरी ये सी नहीं, ये लकड़ी की तुलना में लोहा उष्मा का अच्छा चालक है। जी हाँ, ये बी नंबर। अगला प्रश्न है,
करे जारे में झील की सतह हिमशीत हो जाती है, यानी जम जाती है, किंतु उसके तल में जल द्रव अवस्था में बना रहता है। यह किस कारण से होता है? बात कर चुके हैं इस पर, अब इस पर फिर से चर्चा नहीं करेंगे। जल की सघनता यानी डेंसिटी सबसे अधिक होती है चार डिग्री सेल्सियस पे। एक टेबल टेबल पंखे को बंद कमरे में चलाने पर कमरे की हवा क्या होगा? गर्म होगी, ठीक है, क्योंकि टेबल फैन जो है उसमें पीछे मोटर भी लगा होता है, तो ऐसा नहीं है कि मोटर जो हो वो हंड्रेड परसेंट इसका एफिशिएंसी हो, कुछ न कुछ पावर जरूर लॉस होगा, और ये जो पावर लॉस होगा वो हीट में कन्वर्ट होगा। तो मोटर के आसपास जो भी एयर पार्टिकल्स होंगे वो सब गर्म होगा हीट की वजह से, और ऊपर से फैन चल रहा है तो सारे एयर पार्टिकल्स क्या है तेजी से कमरे में मूव कर रहे हैं, तो ये सारा मिक्सअप होगा और पूरे कमरे का टेम्परेचर क्या होगा, ज्यादा हो जाएगा। तो यही कारण है, तो हमारा आंसर है गर्म होगी। एक टेबल पंखे को बंद कमरे में चलाने पर कमरे की हवा, ये दोनों सेम है, सेवेंटी सेवेंटी, ये वही ऑप्शन है, गर्म होगी। सिक्सटी वन देखते हैं, कमरे में रखे हुए रेफ्रिजरेटर के दरवाजे खुले छोड़ दिए जाएं तो क्या होगा? इसका भी सेम फंडा है, और बाकी बात रेफ्रिजरेटर के मैकेनिज्म पे ये डिपेंड करता है। उस तरह से होता है कि आप अगर रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोल दें और कमरा बंद रहे, इसमें भी बंद कमरे का बात है, कमरा बंद रहे तो वो ठंडा नहीं होगा, गर्म होगा, तो इसमें भी होगा कमरा धीरे धीरे गर्म हो जाएगा। अगला है सेवेंटी टू, यदि किसी धातु को खाना पकाने के बर्तन बनाने में प्रयुक्त किया जाता है तो ताप चालकता क्या होगा? आप खाना बनाने वाला कैसा बर्तन ढूंढेंगे? वो बर्तन ढूंढेंगे जिसमें क्या हो, तेजी से हीट फैले और आपके खाना को जल्दी से पका दे, ठीक है। तो इसके लिए उस बर्तन का थर्मल कंडक्टिविटी, ताप चालकता जिसको कहते हैं थर्मल कंडक्टिविटी, वो अधिक होना चाहिए, क्योंकि थर्मल कंडक्टिविटी ज्यादा होगा तभी रेट ऑफ हीट ट्रांसफर ज्यादा होगा। उसके साथ ही एक और होता है स्पेसिफिक हीट, स्पेसिफिक हीट इसे कहते हैं विशिष्ट उष्मा, ठीक ना, विशिष्ट उष्मा ये भी क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। विशिष्ट उष्मा क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। अगर विशिष्ट उष्मा कम होगा तभी क्या होगा कि हीट जो है तेजी से फैलेगा, ठीक है। हीट तेजी से फैलेगा कैसे, कम टेम्परेचर पे। अगर ये ज्यादा होगा, स्पेसिफिक हीट अगर ज्यादा होगा तो आपको ज्यादा एनर्जी देना पड़ेगा। जैसे कि कहते हैं ना कि एलईडी लाइट लगाओ, इससे क्या होगा कि एनर्जी बचेगा और रोशनी भी ज्यादा मिलेगा। तो ठीक उसी तरह से स्पेसिफिक हीट है, ये क्या होगा कि आपका गैस बचाएगा। तो ये स्पेसिफिक हीट कम होना चाहिए और ताप चालकता ज्यादा होना चाहिए ताकि तेजी से हीट ट्रांसफर हो। अगला है, निम्नलिखित में कौन उष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है? ठंडा पानी, गर्म पानी, आश्रित पानी, समुद्र का पानी। ये है समुद्र का पानी। आणविक संगठन के द्वारा उष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? संवहन कहलाता है। अगला है, निम्नलिखित द्रव में कौन सा उष्मा का बहुत अच्छा चालक है? तो ये चार ऑप्शन आप ध्यान में रखें और हमारा आंसर है पारा। द्रव में कौन उष्मा का बहुत अच्छा चालक है? जी हाँ, ठीक है। सूर्य विकिरण का कौन सा भाग सोलर कुकर को गर्म कर देता है? तो ये होता है इंफ्रारेड।
इंफ्रारेड रे यानी हिंदी में अवरक्त किरण। 77 है, विंटर्स में शीतकाल में कपड़े हमें गर्म रखते हैं क्योंकि उष्मा प्रदान करते हैं, उष्मा का विकिरण नहीं करते हैं, वायु को शरीर के संपर्क में आने से रोकते हैं, शरीर की उष्मा को बाहर जाने से रोकते हैं। ये डी नंबर सही है क्योंकि ठंडी के टाइम में हमारे वातावरण का टेम्परेचर कम होता है, हमारे बॉडी का टेम्परेचर सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है अंदर में, तो वो ज़्यादा गर्म होता है, तो हमारे बॉडी से हीट निकलता है। अब हीट क्या है कि हमेशा हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर जाता है, तो यानी हमारे बॉडी से निकलकर वातावरण में जाएगा तो हमारा बॉडी हमें ठंडा फील होगा। तो हम क्या करते हैं, कपड़े पहनते हैं तो वो हीट जो है रुक जाता है, जाता है वातावरण को, लेकिन ज़्यादा नहीं जाता है, पूरा पूरा नहीं जाता है। इसीलिए हम पहनते हैं ताकि हीट क्या है, हमारा जो हमारे बॉडी से जो हीट निकल रही है वो रुका रहे, तो हमें गर्मी फील होता है। तो यही है शरीर की उष्मा को बाहर जाने से रोकते हैं। अगला है, धूप से बचने के लिए छाते रंग, छाते में रंग संयोजन निम्न में से कौन सा सबसे उचित है। अब छाता है तो क्या होगा, ऊपर व्हाइट होगा, व्हाइट होगा ताकि मैक्सिमम लाइट को रिफ्लेक्ट कर दे ये, और नीचे होना चाहिए, नीचे व्हाइट नहीं होगा। अगर नीचे व्हाइट होगा तो वापस ये नीचे की ओर रिफ्लेक्ट करेगा तो हमें गर्मी लगेगा, तो नीचे ब्लैक होना चाहिए ताकि नीचे से जाने वाला जो हीट होगा वो सोख ले। तो इस तरह से हो जाएगा, ऊपर व्हाइट नीचे ब्लैक, ऊपर सफेद नीचे काला, ये बी नंबर। अफ्रीका के काली त्वचा वाले व्यक्ति ब्रिटेन के सफेद त्वचा वाले व्यक्तियों की तुलना में, अफ्रीका की काली त्वचा वाले और ब्रिटेन के सफेद त्वचा वाले व्यक्तियों की तुलना में अधिक गर्मी महसूस करते होंगे। बिल्कुल काली त्वचा है और ब्लैक कलर जो होता है वो एब्जॉर्ब करता है हीट को ज्यादा। अगला है, सुबह का सूरज इतना गर्म नहीं होता जितना दोपहर का, क्योंकि सूरज की किरणें सुबह के समय धीरे चलती है, धीरे तो नहीं चलती, एक समान से चलती है, three into ten to the power eight metre per second, तो ये नहीं होगा। सुबह के समय सूरज ठंडा होता है, ऐसा भी नहीं होता है। सुबह के समय पृथ्वी सूरज से अधिक दूर होती है, तो ये भी नहीं है। देखिए ये अगर ये हमारा अर्थ है, ये अपना अर्थ है, ये सूरज है। अगर हम इस यहां बात करें तो दिन के समय में मान लीजिए बारह बज रहा है दोपहर के, तो इस समय लाइट सीधे आई ऐसे, यानी आप बोल सकते हैं परपेंडिकुलर। और शाम या सॉरी मॉर्निंग में, मॉर्निंग के टाइम में अगर सन, सन से निकलने वाली प्रकाश जो है पृथ्वी पर ऐसे आती है, इस पॉइंट पे, हम इस पॉइंट की बात कर रहे हैं, तो ये क्या है, तिरछी आ रही है। तो तिरछी आने के कारण प्रकाश ये ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है प्रकाश, और जितना ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगी इंटेंसिटी तीव्रता उतना कम हो जाता है। आपने पढ़ा भी होगा कि intensity of light inversely proportional to A square होता है। पॉइंट सोर्स के लिए ये रिलेशन होता है, बट इस पर भी आप अप्लाई कर सकते हैं, यही कॉन्सेप्ट है। ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करने के कारण इंटेंसिटी थोड़ा कम हो जाता है इसी कारण से, और लंबवत में डिस्टेंस कम हो जाता है। ये ठीक, आ, ये पाइथागोरस हम थ्योरम जानते हैं, ठीक उसी तरह है।
ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर है, ये डिस्टेंस ज्यादा होता है। अगला देखते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, डी नंबर हमारा आंसर हो जाएगा। सुबह के समय सूरज की किरणें को अंतरिक्ष में अधिक दूरी तय करनी पड़ती है। काले वस्त्र के मुकाबले श्वेत वस्त्र शीतल क्यों होते हैं? काले वस्त्र के मुकाबले श्वेत वस्त्र शीतल क्यों होते हैं? तो जो श्वेत वस्त्र होते हैं व्हाइट कलर वाला, वो मैक्सिमम लाइट को रिफ्लेक्ट कर देता है। उनके पास जो भी प्रकाश पहुंचता है उसे वे परावर्तित कर देते हैं। देखिए जो भी प्रकाश पहुंचता है सारे को परावर्तित नहीं करते हैं, ठीक है, वो मैक्सिमम को परावर्तित कर देते हैं। तो हमारा आंसर यही है। ऊनी कपड़े सूती वस्त्रों की अपेक्षा गर्म होते हैं क्योंकि वे ताप के अच्छे रोधक होते हैं। रोधक कहने का मतलब ताप, ताप को वो बाहर जाने से रोकते हैं। इसमें वही कॉन्सेप्ट है, बाहर का वातावरण ठंडा होता है, हमारे शरीर का ज्यादा होता है, तो हमारे शरीर से जो हीट बाहर आती है उसे रोक कर रखता है, इसीलिए अच्छे रोधक होते हैं। अगला है, उबलते जल द्वारा जलने की तुलना में भाप द्वारा जलना अधिक कष्टदायक होता है। अगर आपका कभी हाथ जला होगा स्टीम में, भाप में, भाप के बीच में अगर आपका कभी हाथ आया होगा, उंगली आया होगा, तो आप देखते होंगे कि जैसे ही भाप उंगली पे लगता है पूरा हमारा उंगली भीग जाता है और वो ज़्यादा कष्टदायक होता है, ज़्यादा पेन करता है। अगर वही उंगली अगर आप किसी पानी में, उबलते पानी में आप डुबो दीजिए, गलती से अगर डुबोएंगे नहीं, अगर गलती से अगर उंगली चला भैया तो उतना दर्द नहीं देगा जितना कि स्टीम के लगने से, भाप के लगने से। इसका कारण यही होता है कि वाटर को स्टीम में बदलने के लिए लगभग 540 कैलोरी, ठीक है, पर ग्राम एनर्जी चाहिए होती है। तो ये क्या है, वाटर से वेपर में बदलने के लिए इतना चाहिए। जब वेपर से वाटर में कन्वर्ट होगा, अब वाटर से वेपर में कन्वर्ट हुआ तो इतना एनर्जी ये लिया, और जब वेपर से वाटर में कन्वर्ट होगा तो ये इतना एनर्जी रिलीज करेगा। पहले इस बात को समझिए। तो यही होता है कि जब उबलते पानी में या फिर कोई गर्म पानी आपकी उंगली पे आता है तो उसका टेम्परेचर कम हो जाता है पानी का, क्योंकि पानी गर्म होता है, आपका उंगली का टेम्परेचर कम होता है तो वो हीट को लॉस करता है, ठंडा हो जाता है टेम्परेचर कम हो जाने के कारण। और इस इस केस में क्या होता है, स्टीम के केस में, कि जब भाप आपकी उंगली पे आता है तो आपका उंगली भीग जाता है, क्योंकि ये एनर्जी रिलीज करता है, क्योंकि इतना ज्यादा एनर्जी होता है स्टीम में, इसी कारण से ये ज्यादा कष्टदायक होता है। ये भाप में गुप्त ताप होता है, यही इसका आंसर है। गुप्त ताप, आई थिंक ये लेटेंट हीट के बारे में, लेटेंट हीट को कहा जाता है गुप्त ताप, ठीक है। तो इसका आंसर आप यही रखिए कि स्टीम में ज्यादा एनर्जी होता है, ज्यादा एनर्जी रिलीज करता है जब स्टीम जो है वो वाटर में कन्वर्ट होता है तो लिक्विड में। 84 देखते हैं, वायुमंडल में आर्द्रता की उपस्थिति यानी ह्यूमिडिटी की उपस्थिति एक ऐसे स्टील के गिलास के बाह्य सतह पर जल की बूंद देखकर सुनिश्चित किया जाता है। यानी स्टील का गिलास है, इसमें क्या होना चाहिए, गर्म दूध होना चाहिए, ठंडा जल होना चाहिए, गर्म जल होना चाहिए, या फिर सामान्य जल से भी। अब ह्यूमिडिटी ज्यादा है तो हमारे वातावरण में वाटर वेपर भी ज्यादा होगा, और क्योंकि वो वेपर है और इसमें ठंडा पानी होगा तो जब वो वेपर, वाटर वेपर इससे टकराएगा तो क्या होगा, पानी में कन्वर्ट हो जाएगा। कंडेंसेशन प्रोसेस आपने सुना होगा, पानी में कन्वर्ट हो जाएगा, ये बूंद बूंद से हो जाएगा। तो ऐसा ठंडा होगा तभी होगा।
तभी तो वेपर से वाटर में कन्वर्ट होगा, ठंडे जल से ये इस ठंडे ग्लास से टकराएगा तो। अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक होते हैं, यह नियम है। अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक होते हैं, यह नियम है किरचॉफ्स का नियम, आप ध्यान में रखें। तो इस वीडियो में इतना ही, ये था Part 1, Part 2 कल अपलोड हो जाएगा। Thank you so much. और हाँ, वीडियो पसंद आया तो लाइक करके जाना, बिना लाइक किए बिना मत जाना।